हेलो एवरीवन, मैं प्रभात कुमार सेतु Aspirants Live में आप लोगों का वेलकम करता हूं एक बार फिर से एक ऐसे धमाकेदार शो में जिसमें कि आप से आपकी आज के बाद से Vocabulary और ग्रामर की प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी। ऑलरेडी हम लोग 500 से ज्यादा वर्ड डेली के हिसाब से डील कर चुके हैं और आज जो है वो हम लोग एंट्री करने वाले हैं एक ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स में जो कि आपके एग्जामिनेशन में बार-बार पूछे जाते हैं। और ये जो आप किताब देख रहे हैं black book of English vocabulary, इसको जो हम लोगों ने खत्म करने का जो टारगेट किया है तो आज उसका जो है वो आठवां दिन है। बीच में 3 से 4 क्लास लगभग डिस्टर्ब रही थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि लाइटिंग का काम चल रहा था, इंफ्रास्ट्रक्चर का कुछ काम चल रहा था और इसकी वजह से क्लासेस डिस्टर्ब थी। लेकिन अब फिर से रोजाना ये क्लास जो है वो शुरू हो जाएगी। तो एकदम कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, एक नए शो में एक नए तरीके से, एक नए जोश से, एक नई बुलंदी से जो है वो हम लोग लेके चलेंगे Vocabulary और ग्रामर की हर एक प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए ये क्लास। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने क्या किया है, बड़ी चालाकी से कॉमन एरर का एक क्वेश्चन दे दिया है। आपको यह बताना है कि इस क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है, कौन से पार्ट में मिस्टेक है। ठीक है, कई सारे ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट आप इस क्लास के थ्रू सीखने वाले हैं। ठीक है, दूसरी बात, हर एक क्वेश्चन में निकलेंगे कुछ ऐसे वर्ड्स जो आपके एसएससी के एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और black book of English vocabulary में एकदम सीरीज से आते हैं। तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम आज मैं खत्म कर दूंगा। सबसे पहले इस क्वेश्चन को बनाने से पहले ये चार वर्ड की ओर नजर डालिएगा। ये चार वर्ड देख रहे हैं जिसमें से सबसे पहला वर्ड है आपका एक्रोबैट। ये दिमाग में डालिए, ये जो वर्ड है एक्रोबैट, एक्रोबैट किसको कहा जाता है? तो एक्रोबैट कहते हैं हम लोग कलाबाज को। रिमेंबर रखना, कलाबाज को कहते हैं। अगर इंग्लिश में इसका कोई सिनोनिम लेना हो तो आप लेंगे जिम्नास्ट। ठीक है, वो एथलेटिक लोग होते हैं ना, ओलंपिक में आपने देखा होगा एक पाइप पकड़ते उधर कूद जाते हैं, और ऐसे कई सारे गेम होते हैं। इन सारे गेम को मिला के आप ये कहते हैं कि ये जो पीपल होते हैं जो ऐसे कला, ऐसी कलाबाजियां करते हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं एक्रोबैट, राइट। चलिए, उसके बाद एक वर्ड है एक्यूमेन। अगर आप एक्यूमेन का मतलब जानना चाहते हैं तो आप अपनी तरफ देखिए, क्योंकि बुद्धिमान तो आप ही हैं ना। तो कहा जाता है कि जो आदमी दक्ष है, जो आदमी दक्षता रखता है, दरअसल ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है। ये जो आप वर्ड देख रहे हैं एक्यूमेन, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है और इसका जो मतलब होता है वो होता है दक्षता, या आप इसको यह भी कह सकते हैं वाइजनेस, बुद्धिमत्ता। आप इसे बुद्धिमत्ता भी कह सकते हैं, वाइजनेस भी कह सकते हैं, जो हर इंसान में होनी चाहिए समय के अकॉर्डिंग, टाइम के अकॉर्डिंग, ताकि वो जो सपने देखता है, जिसे वो पूरा करना चाहता है, उसे वो पूरा कर सके। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक वर्ड हमारे पास एड्रॉइट। ये वर्ड एसएससी जम के बार बार पूछता है एड्रॉइट वर्ड को। एड्रॉइट की अगर आप बात करेंगे तो एड्रॉइट का मतलब जो होता है वो क्या होता है समझ लीजिए। इसका मतलब होता है कुशल, इसका मतलब होता है कुशल। इंग्लिश में अगर आप इसका सिनोनिम देखेंगे तो आप कह सकते हैं एक्सपर्ट, या आप कह सकते हैं स्किलफुल, ठीक है, तो ये सारे इसके सिनोनिम होंगे, एड्रॉइट वर्ड के सिनोनिम होंगे। तो आप पूछेंगे कि एक्यूमेन में और एड्रॉइट में क्या फर्क है, तो मैं आपको बता दूं कि एक्यूमेन जहां पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है, वहीं एड्रॉइट पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव है, यानी ये वर्ड विशेषता क्वालिटी बताता है। वहीं एक्यूमेन जो वर्ड आप देख रहे हो ये वर्ड नाउन के फॉर्म में यूज में आता है। ये दोनों वर्ड के बीच में सबसे बड़ा डिफरेंस है। इसके साथ ही ये जो वर्ड आप देख रहे हैं एडवेंशियस, ये जो वर्ड आप देख रहे हैं एडवेंशियस, इसका मतलब होता है कि अगर कोई भी चीज अचानक से हुई है, यानी जो चीजें एक्सीडेंटल है या जो चीजें अब्रप्ट हुई हैं, अचानक से हुई है, तो इन्हें हम लोग कहते हैं कि ये चीज जो है वो एडवेंशियस है। ठीक है, तो ये चारों के चारों वर्ड हमारे कंप्लीट हो गए। अब देखते हैं कि इस क्वेश्चन में ग्रामेटिकल मिस्टेक क्या है, क्योंकि जितने भी वर्ड आ रहे थे ये वर्ड तो पीट दिए गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं बताता हूं आपको, देखिए प्रॉब्लम कहां है। यहां पे ये एक सब्जेक्ट है, है ना, इसको आपने जोड़ा किससे, एंड से, और ये हमारा सेकंड सब्जेक्ट हुआ, यानी आपने दो सब्जेक्ट S1 और S2 को जोड़ा है किससे, एंड से। तो अगर आप एंड से दो सब्जेक्ट को कनेक्ट करते हो तो जब तक कि वो एक, एक कंबाइंड नाउन के फॉर्म में, जैसे हॉर्स एंड कैरेज है ना, ब्रेड एंड बटर, अगर इस तरह का नाउन नहीं है तो उस सिचुएशन में अगर दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ोगे तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होगा, वर्ब हमेशा सिंगुलर होगा। नहीं नहीं नहीं, बल्कि दो सब्जेक्ट को अगर एंड से जोड़ोगे तो वर्ब हमेशा प्लूरल होगा। और इस सिचुएशन में यहां जो वर्ब है इसमें आपने एस लगाया, इसका मतलब ये सिंगुलर वर्ब ले लिया गया, जबकि चाहिए क्या था, चाहिए तो था प्लूरल। तो जब प्लूरल चाहिए था तो कीन्स नहीं, वर्ड होगा कौन सा, कीन, यानी प्लूरल वर्ब। दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ा, वर्ब होगा प्लूरल। इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, अपवाद भी होते हैं, और वो भी बवाल वाले अपवाद होते हैं। लेकिन वो बताने से पहले मैं चाहता हूं कि आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए, लीजिए। आ वाह, बहुत बढ़िया। देखिए अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि दरअसल पूरा कंप्लीट मैटर क्या होता है, एंड का खेल क्या है वर्ब के साथ, है ना। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर दो सब्जेक्ट को अगर आपने एंड से जोड़ा तो वर्ब हमेशा प्लूरल होगा, लेकिन अगर आपने दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ा और फर्स्ट वाले सब्जेक्ट के पहले द लगाया तो वर्ब पलटी मार के सिंगुलर हो जाएगा। फिर एक और इसका फॉर्म है कि दो सब्जेक्ट को अगर आपने एंड से जोड़ा और दोनों सब्जेक्ट के पहले अगर द लग गया तो वर्ब फिर से क्या हो जाएगा, प्लूरल हो जाएगा। ठीक है, दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़े तो वर्ब प्लूरल, दो सब्जेक्ट एंड से जुड़े और दोनों सब्जेक्ट के पहले द लग जाए तो भी वर्ब प्लूरल, लेकिन एक ही सब्जेक्ट के पहले द लगे तो वर्ब सिंगुलर। दूसरी बात, कंबाइंड नाउन है, जैसे कि हॉर्स एंड कैरेज है, हॉर्स एंड कैरेज है या ब्रेड एंड बटर है, इस तरह के नाउन जो एक दूसरे के पूरक होते हैं, अगर इस तरह का नाउन अगर मिलके बनता है तो वर्ब आएगा कैसा, सिंगुलर इस केस में भी। तो ये चारों केस एंड का याद रखिएगा, जिंदगी में कभी सिंटैक्स का प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। यहां देखिए इस सब्जेक्ट के पहले भी द लगा है और यहां पे इस सब्जेक्ट के पहले भी द लगा है, तो जब दोनों सब्जेक्ट के पहले द लगेगा तो वर्ब आएगा प्लूरल, तो प्लूरल आएगा तो कीन्स में एस नहीं लगेगा। किसी भी वर्ब में एस लगाने से वो सिंगुलर हो जाता है, तो एस हटाएंगे तो प्लूरल, यानी कीन्स नहीं, क्या होना चाहिए, कीन। चलो ये क्वेश्चन खत्म, वर्ड्स चार कंप्लीट हमारे, एक कॉमन एरर का क्वेश्चन भी खत्म, और चार रूल्स आपने सीखे जो एंड के एक्सेप्शंस होते हैं। इतनी सारी चीजें आपने उड़ा दी केवल कितने मिनट्स में, चार से पांच मिनट में, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं अपना सेकंड क्वेश्चन, दूसरे वाले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। इधर नहीं इधर आओ, ये रहा दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। इसको भी पीट देते हैं हम लोग, पीटने में क्या प्रॉब्लम है, कोई इश्यू तो है नहीं, तो चलिए पीट देते हैं। ये रहा, देखो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग वर्ड को डिस्कस करेंगे। किसको डिस्कस करेंगे, वर्ड को। तो चलो ना करते हैं वर्ड को डिस्कस। ये वर्ड देख रहे हो अडेप्ट, और फिर एक वर्ड है अडॉप्ट, और फिर एक वर्ड है अडेप्ट, तो होमोनाइम्स हो गया, मिलते जुलते वर्ड्स। अब क्या करोगे आप, तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो आप अडेप्ट देख रहे हैं इसका मतलब होता है कुशल। क्या मीनिंग होता है इसका, कुशल, है ना। कुशल कहने का मतलब क्या हुआ, इंग्लिश में आप इसका सिनोनिम ले सकते हैं स्किल्ड या एक्सपर्ट। क्या बोल सकते हैं आप, स्किल्ड या एक्सपर्ट। फिर जो आप दूसरा वर्ड देख रहे हैं अडॉप्ट, कौन सा वर्ड देख रहे हैं आप, अडॉप्ट। ये जो वर्ड आप देख रहे हैं अडेप्ट, अडेप्ट का एक जो है वो एडजेक्टिव होता है, यानी क्वालिटी बताने का काम करता है, ठीक है। फिर जो दूसरा वर्ड देख रहे हैं आप अडॉप्ट, ये दरअसल एक वर्ब होता है, ये एक क्या होता है, वर्ब होता है, ठीक है। और अडॉप्ट करने का मतलब क्या होता है, अपनाना, गोद लेना या अपनाना, ठीक है। क्या कहेंगे आप लोग, अपनाना। इसी का एक सिनोनिम हमारा कौन होता है, एम्ब्रेस। कौन होता है हमारा, एम्ब्रेस। एम्ब्रेस मतलब ये देखिए ये वाला वर्ड, ठीक है। इसका मतलब भी क्या होता है हमारा, अपनाना, किसी को गोद लेना, किसी को अपनाना, किसी चीज को मान लेना, ठीक है। अगर एक फ्रेजल वर्ब लेना हो तो इसी के लिए आप एक फ्रेजल वर्ब लेंगे टेक ऑन। टेक ऑन करने का जैसे होता है ना टेक ऑफ, तो टेक ऑफ कर गया मतलब फ्लाइट उड़ गई, टेक ऑन की मतलब लैंड की, जमीन पे, ठीक है। तो टेक ऑन करना जमीन ले लेना, जमीन ले लेना मतलब अपना लेना यानी अडॉप्ट, ठीक है। चलिए तो क्लियर हो गया हमारा। अब देखिएगा एक वर्ड है हमारा अडेप्ट। कौन सा वर्ड है हमारा, अडेप्ट। अडेप्ट करने, ये भी एक वर्ब है, पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये भी एक वर्ब है, और इसका मतलब होता है, समझिएगा ध्यान से, इसका मतलब होता है अनुकूलित होना।
क्या होना? अनुकूलित होना, यानी आप क्या कहेंगे इंग्लिश में, आप अगर इसे कहना चाहे तो क्या कहेंगे? कहीं एडजस्ट कर लेना या कहीं के अकॉर्डिंग अपने आप को मॉडिफाई कर लेना, ठीक है। तो अगर आप एडजस्ट करते हैं तो अडेप्ट करते हैं, अगर आप किसी को अपना लेते हैं तो अडॉप्ट करते हैं, और अगर आप क्या करते हैं, अगर आप कुशल हैं, एक्सपर्ट हैं, तो आप उसके लिए क्या यूज करते हैं? अडेप्ट का, ठीक है। तो ये चारों वर्ड क्लियर हो गए, और इसी अडॉप्ट का सिनोनिम हमारा कौन होता है? एम्ब्रेस होता है। क्लियर? अब देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है ये जानते हैं। देखिए यहां पे जो नाउन यूज किया वो है लीडर्स, लीडर में एस लिया, मतलब ये एक प्लूरल नाउन है जो एक से ज्यादा को बता रहा है। तब इस सिचुएशन में इसका जो एंटीसीडेंट होगा वो भी प्लूरल होगा, वो भी प्लूरल होगा, यानी हिज नहीं, वो होगा क्या? देयर, है ना, क्योंकि देयर एक से ज्यादा को बताता है और हिज एक को बताता है। यहां एक से ज्यादा लोग हैं लीडर्स, तो फिर आप हिज नहीं, आप क्या यूज करेंगे? देयर का, यानी कि कौन सा पार्ट आंसर हो गया? सी हो गया, ठीक है। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट सवाल की ओर, क्वेश्चन की ओर, जो कि है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। देखिए कभी-कभी क्या होता है ना कि सिंपल सी बात है कि अगर आपको कॉन्सेप्ट का पता है, रूल का पता है, तो एक अलग ही कॉन्फिडेंस आपके चेहरे पे जो है वो दिखेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री हिट करते हैं हम लोग, कितना आसान है। सबसे पहले वर्ड्स को देखिए, वर्ड है कौन सा? एस्थेटिक। कौन सा वर्ड है? एस्थेटिक। एस्थेटिक का मतलब क्या होता है? आप इसे कहते हैं खूबसूरत। क्या कह सकते हैं आप? खूबसूरत। तो सिनोनिम क्या हो सकता है इसका? अट्रैक्टिव हो सकता है। क्या हो सकता है इसका सिनोनिम? अट्रैक्टिव यानी आकर्षक, है ना। फिर क्या बोल सकते हैं इसको? आर्टिस्टिक भी बोल सकते हैं, ब्यूटीफुल भी बोल सकते हैं आप, है ना। चलिए उसके बाद अगर देखेंगे तो एक वर्ड है एलिट्रेशन। कौन सा वर्ड है हमारा? एलिट्रेशन, ठीक है। एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है? इसको कहते हैं हम लोग रिपीटेशन ऑफ साउंड्स। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? रिपीटेशन ऑफ साउंड्स, ठीक है। कहने का मतलब कि अगर कोई साउंड जो है वो बार-बार रिपीट हो रहा है, जैसे अगर आप बोलते हैं कहीं पे सुनो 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 सुनो, तो ऐसे जो रिपीट कर करके जो वॉइस आ रही है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? एलिट्रेशन कहते हैं। या किसी को बार-बार एक ही बात जो है वो सुनाना, कहना, यह भी एलिट्रेशन कहलाता है, ठीक है। उसके बाद एक वर्ड है हमारा एल्मेनिक। एल्मेनिक क्या था हमारा? ग्रीक पंचांग था, कैलेंडर था, इसलिए इसका सिनोनिम हमारा कौन होता है? कैलेंडर, ठीक है। चलिए उसके बाद एक वर्ड है हमारा कौन सा? एम्बीवैलेंट। एम्बीवैलेंट किसको कहते हैं? देखिए अगर विचारों में कंफ्यूजन हो, सोच में कंफ्यूजन हो, यानी अगर कोई चीज अनसर्टेन हो या कंफ्यूजिंग हो, तो आप उसी को क्या कहते हैं? आप उसी को कहते हैं एम्बीवैलेंट। क्या बोलते हैं आप इसे? एम्बीवैलेंट। अब आते हैं इस क्वेश्चन के एरर को हम लोग फाइंड करते हैं। देखिए बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, ध्यान देके देखना।
यहां एंड लगाया, एंड के साथ एक कॉन्सेप्ट होता है, वो हमेशा चीजों को बैलेंस करता है, हमेशा बैलेंस करता है, ठीक है। अगर एक तरफ प्लूरल नाउन तो दूसरी तरफ भी प्लूरल नाउन, एक तरफ सिंगुलर नाउन तो दूसरी तरफ भी सिंगुलर नाउन। तो एंड के पहले जो नाउन है इलस्ट्रेशन, आपने इसमें एस लगाया तो इस नाउन को आपने क्या बना दिया, प्लूरल। तो कायदे से अगर देखें तो यह कहेगा कि जब एंड के इधर प्लूरल तो एंड के इस साइड भी प्लूरल होना चाहिए, यानी ये जो नाउन है ये भी प्लूरल होना चाहिए। तो प्रोज में एस तो आपने लगाया ही है, यानी प्लूरल तो है। प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि ये एक ऐसा नाउन है प्रोज जो कि एक कलेक्शन को, कलेक्शन ऑफ पोएम्स, इसको रिप्रेजेंट करता है, और कभी भी आप इसमें एस लगाते नहीं हैं, यानी प्रोजेस नहीं, क्या लिखा जाएगा, प्रोज, केवल क्या लिखा जाएगा, प्रोज, यानी कौन सा पार्ट आंसर हो जाएगा, सी। तो ये क्वेश्चन भी गयो। अब देखिए इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए जितने भी वर्ड्स हैं। ओके, अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने फोर्थ क्वेश्चन को। यह भी बड़ा सिंपल है, बहुत आसान है, बहुत इजी है। अब वर्ड लिखा एमॉर्फस, कौन सा वर्ड लिख रहा है ये, एमॉर्फस। एमॉर्फस का मतलब क्या होता है जरा समझिएगा, ध्यान से समझिएगा। ये जो वर्ड है एमॉर्फस, इसका मतलब होता है जो अनुरूप हो। अनुरूप किसको कहते हैं, जो जैसे क्या है वाटर, वाटर को जिस शेप में डालोगे वो उसी चीज का शेप ले लेगा। बर्तन में, थाली में डालो थाली का शेप ले लेगा, कटोरे में डालो कटोरे का शेप ले लेगा, है ना। तो इसको कहते हैं हम लोग अनुरूप, है ना। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अमॉर्फस। ये दरअसल होता क्या है, जो चीजें अमॉर्फस है यानी वो शेपलेस है, जैसे कि वाटर, वाटर का कोई शेप नहीं होता, ठीक है। कुछ चीजें ऐसी होती है जिसका कोई फॉर्म भी नहीं होता, है ना, तो उसको क्या कहते हैं, फॉर्मलेस, और उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अमॉर्फस भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद एक वर्ड है एनाक्रोनिज्म। कौन सा वर्ड है हमारे पास, एनाक्रोनिज्म। एनाक्रोनिज्म का मतलब होता है कि जो आउट ऑफ डेट है, जो क्या है हमारा, आउट ऑफ डेट है, ठीक है। आउट ऑफ डेट है मतलब जो ऑब्सोलेट है, जो ऑब्सोलेट है। ऑब्सोलेट क्या होता है, जो ड्यूरेबल नहीं है, जो टिकाऊ नहीं है, लंबे समय तक चलेगा नहीं, टेम्पररी है, आज है कल नहीं रहेगा, यानी वो युगों युगों तक नहीं चलेगा, वो अयोग्यता को के प्रिंसिपल को क्या करता है, फॉलो करता है, ठीक है। चलिए एक वर्ड है एनिमिज्म। कौन सा वर्ड है, एनिमिज्म। एनिमिज्म का मतलब क्या होता है, दरअसल एनिमिज्म एक बिलीफ है। एनिमिज्म एक क्या है, बिलीफ है। किस चीज में बिलीफ है, तो एनिमिज्म बिलीफ इन स्पिरिट्स। क्या बोलते हैं इसको, बिलीफ इन स्पिरिट्स। अगर भूतों में, आत्मा में बिलीव करते हैं तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, एनिमिज्म कहते हैं, ठीक है। और एक है हमारा एंथोलॉजी। एंथोलॉजी का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ।
ठीक है, study about, study of the collection of something, ठीक है, तो कलेक्शन या कंपाइलेशन, है ना, इसके लिए आप वर्ड यूज करते हैं कौन सा, एंथोलॉजी। ठीक है, क्लियर हो गया ये चीज। चलिए इसके बाद देखते हैं कि इस क्वेश्चन में मिस्टेक क्या है। लिखा the anthology of animistic folktales transported, कहने का मतलब क्या कि जो एनिमिस्टिक, एनिमिस्टिक का मतलब क्या होता है, भूतों की जो कहानियाँ हैं उसका एंथोलॉजी यानी उसका कलेक्शन। ठीक है, transported readers to an amorphous realm which anachronism were commonplace, है ना। ये कहता है ये एक ऐसी जगह थी, एक ऐसा शासन था जिसमें कि एनाक्रोनिज्म एक कॉमन प्लेस बन गया था, है ना। तो जहाँ की आप तो एक जगह को बता रहे हैं ना, तो जब जगह को बता रहे हैं तो विच नहीं, आप इसके लिए वेयर को बताएँगे, क्योंकि जो डब्ल्यू एच वर्ड प्लेस के लिए इस्तेमाल में आता है वो विच नहीं, वो वेयर होता है। और अब देखिएगा, जहाँ वेयर प्लेस को बताएगा वहीं विच जो होता है ये सिलेक्शन को बताता है। किस को बताता है ये? विच ऑफ द फॉलोइंग बोलता है ना, which of the following options is correct, यानी इनमें से कौन सा एक ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। ठीक है, तो इसके लिए हम लोग सिलेक्शन बताने के लिए क्या यूज करते हैं, विच का, और प्लेस बताने के लिए वेयर का। तो यहाँ सिलेक्शन नहीं, जगह की बात हो रही है, प्लेस की बात हो रही है, सो that which नहीं क्या यूज में आएगा, वेयर यूज में आएगा। चारों वर्ड भी क्लियर और ये सारे के सारे एरर भी क्लियर। अब चलते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फाइव। ये भी बड़ा सिंपल है, बड़ा इजी है, चुटकी में उड़ा दूँगा इसको। देखो एंथ्रोपॉइड, कौन सा वर्ड है हमारे पास, एंथ्रोपॉइड। अब एंथ्रोपॉइड का मतलब एग्जैक्टली होता क्या है, है ना। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि एंथ्रोपॉइड, एक तो इसमें एंथ्रो लगा, तो एंथ्रो का मतलब क्या होता है, ह्यूमन। और जो चीजें ह्यूमन के जैसी दिखती हैं, इंसानों जैसी दिखती हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं एंथ्रोपॉइड। अच्छा, एप लाइक भी अगर कोई चीज दिखता है, यानी बंदर के जैसा भी कोई चीज दिखता है, तो उसको भी हम लोग क्या कहते हैं, एंथ्रोपॉइड कहते हैं। दरअसल मानवीय आकार की जो भी चीजें होती हैं वो सारी की सारी चीजें एंथ्रोपॉइड होती है। देखिए हम लोग एलियन को भी इमेजिन करते हैं ना, अगर हम लोग एलियन को भी इमेजिन करते हैं तो उसको भी हम लोग एक इंसान के रूप में ही, मतलब उसका भी दो हाथ होगा, दो पैर होगा, दो आँखें होंगी, भले आँखें बड़ी होगी, खोपड़ी बड़ी होगी, पतली होगी, लेकिन कहीं ना कहीं ह्यूमन से मिलता जुलता ही हम लोग शेप लेते हैं। हम लोग अपने अपने भगवान का जो स्वरूप हम लोग अपने मन में इमेजिन करते हैं तो वो भी हम लोग अपने अनुसार एक इंसान के जैसा ही इमेजिन करते हैं, है कि नहीं? तो इसी को कहते हैं हम लोग एंथ्रोपॉइड। फिर एक वर्ड है एपोस्टेसी। कौन सा वर्ड है हमारे पास? एपोस्टेसी। एपोस्टेसी का मतलब क्या होता है? इसको हम लोग कहते हैं रेनंसिएशन।
रेनंसिएशन भी कहते हैं, रिमेंबर रखिएगा। और इसके बाद एक वर्ड है डिफेक्शन भी। क्या कहते हैं इसको हम लोग? डिफेक्शन भी। दरअसल इसका मतलब होता है त्याग, किसी चीज को छोड़ देना, त्याग दे देना, रेलिंक्विश कर देना, ठीक है। तो उसी के लिए वर्ड यूज करते हैं कौन सा? एपोस्टेसी, ठीक है। तीनों वर्ड खूब पूछता है एग्जाम में। एक तो रेनाउंसिएशन भी पूछता है, एक हमारा एपोस्टेसी भी पूछता है, और एक हमारा रेलिंक्विश भी पूछता है। रेलिंक्विश है ना, कौन सा वर्ड है ये? रेलिंक्विश। ये भी वर्ड एग्जाम में खूब पूछता है। ये तीनों वर्ड याद रखिएगा, सबका मतलब होता है किसी चीज को त्याग देना, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक वर्ड है हमारे पास कौन सा? एपोस्टेट। कौन सा वर्ड है हमारे पास? एपोस्टेट। एपोस्टेट कौन होता है? जो एपोस्टेसी करता है, यानी त्याग करने वाला। एक तो त्यागना, त्यागना के लिए वर्ड आता है एपोस्टेसी, और एपोस्टेट का मतलब होता है त्याग करने वाला इंसान, ठीक है। जो इंसान त्याग परित्याग करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? एपोस्टेट बोलते हैं, ठीक है। कर्म को एपोस्टेसी, इंसान को एपोस्टेट, ठीक है। फिर एक वर्ड है एपोस्टल। एपोस्टल में पोस्ट है, देखिए अगर गौर करिएगा तो इसमें वर्ड है पोस्ट, है ना। तो एपोस्टल का मीनिंग क्या होता है? एपोस्टल का भी मीनिंग होता है वही जो पोस्ट करने का काम करता है, यानी आप उसे मैसेंजर भी कह सकते हैं, आप उसे मैसेंजर भी कह सकते हैं, और आप उसे शिष्य भी कह सकते हैं, यानी आप उसे डिसिपल भी कह सकते हैं, ठीक है। रिमेंबर रखिएगा, शिष्य भी होता है, दूत भी हो जाता है, मैसेंजर भी होता है जो इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाता है। हिंदी में इसे प्रेषक बोलते हैं। सही वर्ड इसके लिए क्या होगा? प्रेषक, है ना। तो चारों वर्ड क्लियर हो गए। अब चलिए इस क्वेश्चन को उड़ा डालते हैं, क्या ही प्रॉब्लम है, चलिए शुरू करते हैं। देखिए लिखा था एंथ्रोपॉइड एपोस्टेट्स एपोस्टेसी शुक्स, गलत। ये जो वर्ड आप देख रहे हैं शेक, ठीक है, इसी का सेकंड फॉर्म हमारा कौन हो जाता है? शुक। अब आपको वर्ब में एस और ईएस लगाना है तो हमेशा V1 में लगता है, कभी भी V2 में आप एस या ईएस का यूज नहीं करते हैं। तो सुख में अगर एस लगेगा तो स्टेटमेंट क्या होगा? रॉन्ग होगा। यहां पे लगाया सुख में एस लगाया, स्टेटमेंट रॉन्ग, पार्ट नंबर 1 क्या हो गया? आंसर। तो रिमेंबर रखना कि जब भी सिंगुलर और प्लूरल बनाना हो, अगर जब भी आपको सिंगुलर और प्लूरल बनाना हो तो यह चीज दिमाग में रखिएगा कि हमेशा आप V1 में ही एस और ईएस लगाएंगे, कभी भी V2 में आप एस और ईएस का यूज जो है वो नहीं करते हैं। यह बात आप अपने दिमाग में डाल लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 के तरफ। ये रहा, देखिए सबसे पहले जो हमारा वर्ड है एप्रोबेशन। सबसे पहला जो हमारा वर्ड है वो है एप्रोबेशन। एप्रोबेशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अप्रूवल। क्या मीनिंग होता है इसका? अप्रूवल, ठीक है, रिमेंबर रखिएगा। तो हिंदी में इसी को हम लोग क्या कह सकते हैं? स्वीकृति। क्या बोलेंगे हिंदी में इसी को हम लोग? स्वीकृति बोलते हैं, राइट।
ठीक है, तो अगर आप किसी चीज, किसी काम को करने के लिए एप्रोबेशन देते हैं, यानी कि आप अग्री कर जाते हैं कि चलो ठीक है आप ये काम करो, ठीक है। उसके बाद अगर देखिएगा तो एक्वोफोबिया है ना, fear of water, fear of water, अगर जल से डर लगता है, पानी को देखा डर गए, तो ऐसे इंसान को हम लोग क्या बोलते हैं कि इसको हो गया है एक्रोफोबिया। फिर एक वर्ड है हमारा आर्सनिस्ट, कौन सा वर्ड है हमारा? आर्सनिस्ट, ठीक है। तो आर्सनिस्ट का मतलब क्या होता है, इसको हम लोग कहते हैं फायर बग, ठीक है, फायर फाइटर भी बोल सकते हैं आप, आग से खेलने वाला, ठीक है, आग के साथ काम करने वाला, तो क्या बोलते हैं इसको हम लोग? आर्सनिस्ट, ठीक है। चलिए उसके बाद एक वर्ड हमारा कौन सा है, एक वर्ड है हमारा आर्मरी। आर्मरी का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा, इसी का एक सिनोनिम हमारा होता है आर्सेनल, ठीक है, वेपन हाउस, वेपन हाउस, हथियार रखने की जगह, इसी को हम लोग क्या बुलाते हैं? आर्सेनल भी बुलाते हैं, और इसी को हम लोग आर्मरी भी बुलाते हैं, इसी को हम लोग डिपोट भी बुलाते हैं, डेपो, ठीक है, क्या बुलाते हैं इसी को हम लोग? डेपो भी, ठीक है। तो ये चारों के चारों वर्ड क्लियर हो गया। अब इस क्वेश्चन को भी हम लोग पीट देते हैं, देखिए तो इसमें क्या मिस्टेक है, ध्यान से देखना जरा, ठीक है। इसने लिखा एप्रोबेशन, देखिए ध्यान से पार्ट नंबर बी में वर्ड है एप्रोबेशन। एप्रोबेशन का मतलब क्या होता है? स्वीकृति। स्वीकृति लेनी है, किस से लेनी है, तो से के सेंस में फॉर नहीं क्या चलता है, फ्रॉम चलता है। पार्ट नंबर बी आंसर हो गया, ठीक है। स्वीकृति लेनी है उसके फेलो क्रिमिनल से, तो से लेनी है, तो से के सेंस में फॉर नहीं क्या चलता है, फ्रॉम चलता है। सीधी बात मैं बता रहा हूं, जितना अंडरस्टैंडिंग और मीनिंग से बनाओगे उतना बेटर रहेगा आपके लिए। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए दिमाग में रखिएगा, एप्रोबेशन के साथ जो प्रेपोजिशन चलेगा वो कौन सा चलेगा? From. Now next question, question number 7। देखिए वर्ड कई सारे हैं इसमें, कई सारे इंपॉर्टेंट क्रिटिकल वर्ड है, सारे वर्ड्स को देखते हैं, इसके एरर को भी सॉल्व करते हैं। लेकिन सबसे पहला जो वर्ड है वो है आर्कर। कौन सा वर्ड है हमारा? आर्कर। आर्कर का मतलब क्या होता है? वो होता है धनुष चलाने वाला, यानी उसको कहते हैं धनुर्धारी। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? धनुर्धारी बोलते हैं, यानी कि जो बो मैन होता है, क्या बोलते हैं इसी को हम लोग? बो मैन। क्या बुलाते हैं इसको? बो मैन, यानी धनुष चलाने वाला इंसान, ठीक है। फिर एक है आर्टरीज, वो होता है ना ब्लड सर्कुलेट करने वाली जो धमनियाँ होती हैं, है ना, यानी उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? ब्लड वेसल्स, ठीक है। ब्लड को सर्कुलेट करने वाली जो वेसल्स होती है, जो नसें होती है, जो धमनियाँ होती हैं, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आर्टरीज बोलते हैं। फिर एक वर्ड है आर्टिजन। कौन सा वर्ड है हमारा? आर्टिजन। आर्टिजन कौन होता है हमारा? शिल्पकार होता है। इसी को क्या बोलते हैं हम लोग? शिल्पकार बोलते हैं, यानी इसी को हम लोग बोलते हैं आर्टिस्ट भी। क्या कॉल करते हैं हम लोग इसको? आर्टिस्ट बोलते हैं, या आप इसको कह सकते हैं क्राफ्ट्समैन। क्या कॉल करेंगे इसको हम लोग? क्राफ्ट्समैन, अलग अलग तरीके के क्राफ्ट बनाने वाला, पेंटिंग बनाने वाला, मूर्तियां बनाने वाला, वो आर्टिसन हुआ। और एक है एस्पैरिटी। कौन सा वर्ड है हमारे पास? एस्पैरिटी। एस्पैरिटी का मतलब क्या होता है? अगर आप अपने टोन में, बातों में रूखापन रखेंगे, है ना, यानी हार्शनेस, रूखापन जो मैंने कहा हिंदी में, इसी को इंग्लिश में कह लीजिए हार्शनेस। तो इसी हार्शनेस को हम लोग क्या बुलाते हैं? Asperity. Don't maintain asperity in your voice, यानी कभी भी अपनी बातों में रूखापन नहीं रखिए, हार्शनेस मत रखिए, रफनेस मत रखिए, ठीक है। तो इसी को क्या कॉल करते हैं हम लोग? एस्पैरिटी, है ना। ओके, चलिए इस क्वेश्चन को पीटते हैं हम लोग। क्या लिखा क्वेश्चन में? The artisan archer's asperity was evident in the way he meticulously crafted his bow and arrows. गलत, गलत। देखिए एंड के बाद एरो में एस लगाए तो बो के बाद भी क्या लगने वाला है? एस। बैलेंस करेंगे। ऐसे भी राइट फ्रेज हमारा क्या होता है? बोज एंड एरोज। क्या बोलते हैं हम लोग? बोज एंड एरोज, दोनों प्लूरल नाउन होगा, ठीक है। और ये आपका बैलेंस नहीं है, एक तरफ सिंगुलर नाउन एक तरफ प्लूरल नाउन, जो स्टेटमेंट को ऐसे भी रॉन्ग करेगा। चाहते तो इसे भी सिंगुलर कर सकते थे, लेकिन जाहिर सी बात है कि वो अपने अपना जो बैग है जिसको पीठ पे रखता है, बहुत सारे धनुष बाण रख सकता है वो। यहां पे इसको बोज एंड एरोज कहना चाहिए, यानी पार्ट नंबर बी हमारा क्या होगा? आंसर होगा। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला जो हमारा वर्ड है देखिएगा, असंडर। कितना इंपॉर्टेंट ये वर्ड होता है। असंडर का मतलब क्या होता है? असंडर करना मतलब एक तरीके से देखें तो किसी को भी सेपरेट कर देना, यानी अलग अलग कर देना, यानी अपार्ट कर देना। क्या कर देना? किसी चीज को अपार्ट कर देना, ठीक है। यह असंडर का मीनिंग होता है। बहुत एग्जाम में पूछता है, जबरदस्त पूछता है। फिर एक है ऑटोक्रेट। ऑटोक्रेट कौन होता है? जो अपना सिक्का हर जगह चलाना चाहता है, उसी को हम लोग बोलते हैं ऑटोक्रेट। इसी का एक सिनोनिम होता है हमारा डिस्पॉट। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? डिस्पॉट, ठीक है। स्पेलिंग ठीक लिखिएगा, डीईएस होगा। और एक जो हमारा होता है वो होता है डिक्टेटर। कौन सा वर्ड होता है हमारा? डिक्टेटर। तो वही जो अपना सिक्का चलाता, लाइक हिटलर। तो हिटलर एक ऑटोक्रेट पर्सन था, एक डिक्टेटर था, एक डिस्पॉट था, ठीक है। फिर एक वर्ड है हमारा अवेरिशियस। अवेरिशियस किसको बोलते हैं? जो ग्रीडी होता है, यानी लालची होता है, तो आप उसे क्या बुलाते हैं? अवेरिशियस। देखिए सब ऐसे वर्ड है जो एग्जाम में जम के पूछे जाते हैं और बहुत प्रॉब्लम करते हैं। अगला जो वर्ड आप देख रहे हैं वो है एक्सॉम। एक्सॉम का मतलब क्या होता है? दरअसल इसी का मतलब होता है सिद्धांत। क्या मीनिंग होता है इसका? सिद्धांत। अगर सिनोनिम देखें तो क्या-क्या हो सकता है? सिनोनिम हो सकता है प्रिंसिपल, मैक्सिम हो सकता है इसका सिनोनिम, इसी का सिनोनिम डॉक्ट्रीन हो सकता है। तो बहुत सारे वर्ड हैं इसके सिनोनिम है जो आप ले सकते हैं। इसमें से डॉक्ट्रीन वर्ड, इसमें से एक्सॉम वर्ड एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, इसलिए इसको कभी भूलना मत।
ठीक है, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 को। देखिए तो क्या मिस्टेक है इसमें, चलिए देखिए, आज बैलेंसिंग के क्वेश्चन मैंने जम जम के एकदम दिए हैं, भर भर के मैंने दिए हैं। देखिए यहां पे एंड है, एंड एक सेकंड में बन जाएगा, एक सेकंड में यह क्वेश्चन बन जाएगा। एंड है और एंड के पहले जो वर्ब है, इस वर्ब में आपने क्या लगाया, इस वर्ब में आपने ईडी लगाया, तो एंड के बाद भी जो वर्ब होगा इस वर्ब में भी ईडी लगेगा, यानी डिवाइडिंग नहीं डिवाइडेड का यूज होगा। पार्ट नंबर सी हो गया आंसर, खत्म, गया। ठीक है, डिवाइडिंग नहीं क्या होगा, डिवाइडेड। हमेशा एंड के दोनों तरफ के पार्ट्स ऑफ स्पीच को हमेशा बैलेंस करो, बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, चलिए इसको मिटाऊं। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 9, देखो कितना सिंपल है। इसके भी चारों वर्ड को ना मैं तोड़ फोड़ देता हूं। ठीक है, वर्ड सीखने का, सुन के वर्ड सीखने का मजा ही दूसरा होता है कि मैं मतलब देखिए ना, देखिए एक वर्ड है बेल। बेल का मतलब क्या होता है, गाथा, है ना। गाथा का मतलब कि एकदम कविता के रूप में खूब उसका गुणगान कर रहे राजा का, क्या किया था उसने, कितनी बड़ी लड़ाई लड़ी, किसको किस किस राज्य को जीता, क्या क्या किया, किससे शादी हुई, किससे स्वयंवर रचाया गया। ये फालतू की बात जो भी हो, मतलब एक गाथा, एक बंडल, एक पैकेज, गाथा भी कह सकते हैं, या आप इसे, इसको एक बंडल भी कह सकते हैं, एक पैकेज भी कह सकते हैं, एक प्रोज भी कह सकते हैं। तो ये सब के लिए आप वर्ड यूज करते हैं बेल। कौन सा वर्ड यूज करते हैं आप, बेल, है ना। फिर एक वर्ड हमारा बैशफुल। कौन सा वर्ड हमारा, बैशफुल। बैशफुल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है लज्जत, लज्जत पापड़ नहीं, लज्जित। तो जो लज्जित है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि वो आपका क्या है, शाई है। क्या कहेंगे आप उसे, वो शाई है। अगर कुछ हिंदी में हरसईकार दीर्घईकार की समस्या हो गई हो जाए तो माफ करिएगा, ठीक है। या इसी को कहते हैं कि टिमिड है। क्या है वो, टिमिड। ऐसे टिमिड का मतलब जो होता है वो डरपोक होता है। क्या मीनिंग होता है इसका, डरपोक। ये भी एग्जाम में काफी ज्यादा पूछता है, एमटीएस वगैरह का एग्जाम दोगे सीएचएसएल का तो इसको पूछेगा, सीजीएल दोगे तो बैशफुल पूछेगा। यही फर्क होता है। पटना हाईकोर्ट का एग्जाम हुआ था उसमें भी बैशफुल दिया था। क्यों? क्योंकि ये, अ, ऐसा वर्ड है जिसको यूजुअली यूज नहीं करते, मतलब कॉमनली यूज नहीं करते आप, ठीक है। फिर एक वर्ड है बेजाइल। बेजाइल का मतलब क्या होता है, बेजाइल, अ, का मतलब होता है किसी को धोखा देना, ठीक है, किसी को धोखा देना, ये मीनिंग किसका होता है, बेजाइल का। तो इसके लिए अगर आप सिनोनिम लेना चाहें तो आप ले सकते हैं डिसीव ले सकते हैं, या किसी को मिसलीड करना, या किसी को डीरेल करना, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम हो जाएंगे, ठीक है। फिर एक वर्ड है बैलीकोच। बैलीकोच का मतलब जैसे इंडिया और चाइना के बीच में हमेशा युद्ध जैसी स्थिति बनी हुई होती है, या ऐसे कारण जिंदा होते हैं, ऐसा व्यवहार जिंदा होता है जो शायद युद्ध को जन्म दे सकता है। तो बैलीकोच का मतलब भी वो सिचुएशन, वो चीजें जो कि एग्रेसिव कर सकती है, किसी को भड़का सकती है, युद्ध करा सकती है। तो इसीलिए वेलिकोज का सिनोनिम होता है वॉर लाइक चीजें। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? वॉर लाइक चीजें या ऐसी चीजें जो काफी ज्यादा एग्रेसिव हैं, तो उसे भी हम लोग क्या कहते हैं? बेलिकोज कहते हैं। ठीक है, देखते हैं कि इसका एरर क्या है, मतलब मिस्टेक क्या है इसमें। देखिए लिखा the bashful wizard beguiled the bellicose dragon with a bale of hay, allowing villagers. अब यहां पे विलेजर्स का जिक्र किया, लेकिन दुनिया के सारे विलेजर्स का तो जिक्र नहीं कर रहा, ये तो कुछ खास ही विलेजर्स का जिक्र कर रहा है। और जब किसी खास चीज का जिक्र होता है तो आप उसके पहले द लगाते हैं, इसलिए इसे विलेजर्स नहीं, इसे कहना चाहिए the villagers. ये एक डेफिनेट नाउन है, इस कारण से इसके पहले आपको द का यूज करना पड़ेगा। पार्ट नंबर सी हमारा आंसर हुआ। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे चलते हैं हम लोग अपने अंतिम सवाल पे और अंतिम वर्ड्स पे। कितना हुआ देखिए, लगभग 15-16 ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स हुए जो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। नंबर वन, नंबर टू कि लगभग 40 से भी ज्यादा वर्ड, 50 वर्ड इस एक क्लास में आप लोगों ने सीखा। यही तो होता है क्लास का सबसे असली मजा। ठीक है, लो ये अंतिम क्वेश्चन 500 करोड़ रुपयों के लिए। हाय देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें जो आप वर्ड्स देख रहे हैं, सबसे पहला वर्ड है बेनिफैक्टर। कौन सा वर्ड है हमारा? बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर कौन होता है? जो बेचारा बड़ा काइंड होता है, जो बड़ा काइंड होता है, बड़ा दयालु है। ठीक है, इसको पैट्रॉन भी बोल सकते हैं, इसको डोनर भी बोल सकते हैं। दया दिखाता है, डोन, अ, अ, वो क्या बोलते हैं उसको, दान दक्षिणा कर देता है। ऐसे उपकारी इंसान को हम लोग बोलते हैं बेनिफैक्टर। ठीक है, फिर एक वर्ड है बेवी। कौन सा वर्ड है? बेवी, बीवी नहीं बेवी। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? बेवी का मतलब होता है ग्रुप। क्या मीनिंग होगा इसका? ग्रुप, है ना। या आप इसको क्या कहेंगे? फ्लॉक। हिंदी में इसी को कहते हैं हम लोग झुंड। क्या कहते हैं हम लोग? झुंड। ठीक है, उसके बाद एक वर्ड है बिजारे। कौन सा वर्ड है हमारा? बिजारे। बड़ा बिजारे था वहां पे सारी चीजें, यानी बड़ी विचित्र थी, है ना। उसी को क्या कहते हैं हम लोग? बड़ी ही चीजें विचित्र प्रकार की थी, यानी इंग्लिश में सिनोनिम लें तो स्ट्रेंज कह दीजिए उसी को, या आप उसी को कह दीजिए अनयूजुअल कह दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, फिर एक वर्ड है हमारा बलवक। कौन सा वर्ड है? बलवर्क। ये वर्ड बहुत ज्यादा यूज में आते हैं और अभी जो मैं इसका सिनोनिम बताने वाला हूं ना, ये भी काफी ज्यादा क्रिटिकल होगा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पहले तो बलवर्क का मतलब होता है कि डिफेंस, यानी आपका जो डिफेंस सिस्टम है, आप कितने मजबूत है, कितना सुरक्षा करने लायक है, किस तरीके से बलवर्क यानी घेरा बनाया है आपने। दरअसल घेरा को, सुरक्षा घेरा को हम लोग क्या कहते हैं? बलवर्क कहते हैं। ओके, तो इसके लिए डिफेंस ले लीजिए और एक वर्ड इसके लिए ले सकते हैं आप रैम्पार्ट।
क्या ले सकते हैं आप? रैम्पर्ट, है ना? रैम्पर्ट वर्ड एग्जाम में पूछता है, सीजीएल पिछला वाला अगर आपने दिया होगा तो आपको पता होगा कि बलवार्क भी दिया था और उसके ऑप्शन में रैम्पर्ट भी दिया था, और राइट जो आंसर था वो था हमारा रैम्पर्ट। तो ये आपने देखा कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स, कुछ क्या 50 के करीब इंपॉर्टेंट वर्ड्स और 15-16 के करीब ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स। ये इस क्लास की सबसे बड़ी खासियत है। तो रोजाना अगर आप इस क्लास को करें तो आपके लिए बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल, बेनिफिशियल होने जा रहा है। तो मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास में। Thank you so much for attending this class. Thank you.